आज स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइनटीन एक्सरसाइज है four point one P M I अब कहते हैं P M I and principle of mathematical induction से आप प्रूव करिए कि n n plus one into n plus five is a multiple of three यानी ये थ्री का मल्टीपल इसे प्रूफ करिए। एन क्या है? यानी for all natural number n n के सभी नेचुरल नंबर के लिए प्रूफ करनी है क्या ये थ्री का मल्टीपल है। थ्री का मल्टीपल मतलब क्या हुआ? जैसे सिक्स है, सिक्स थ्री का मल्टीपल है, सिक्स को लिख सकते हैं three into two, twelve, twelve क्या है? थ्री का मल्टीपल है, इसलिए थ्री इंटू फोर लिख सकते हैं। यानी थ्री में कोई नेचुरल नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो नंबर क्या होगा? थ्री का मल्टीपल होगा। जैसे फिफ्टीन है, फिफ्टीन थ्री इंटू फाइव लिख सकते हैं, तो इसमें थ्री में क्या है? फाइव नेचुरल नंबर मल्टीप्लाई है। अगर थ्री में अगर किसी भी नेचुरल नंबर को मल्टीप्लाई करोगे तो जो नंबर बनेगा वो नंबर क्या होता है? थ्री का मल्टीपल होता है। अगर किसी नंबर को हम कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई भी नंबर है, मान लो कोई भी नंबर मान लो एम है, हमने एम को हमको हमने एम को लिख दिया three into some natural number, मान लो एन क्या है? सम नेचुरल नंबर है, ये थ्री इंटू नेचुरल नंबर के फॉर्म में अगर लिख दिया तो थ्री इंटू एन अगर एम है, देखो एम इक्वल टू अगर थ्री इंटू एन है तो एन क्या है? नेचुरल नंबर है, तो हम बोलेंगे एम क्या है? थ्री का मल्टीपल है, थ्री क्या है? थ्री का मल्टीपल है। तो इसे प्रूफ करना बेटे, जो ये आपको दिया हुआ n n plus one into n n plus five, अगर हम इसे प्रूफ कर, कर दें कि मान लो थ्री इंटू मान लो एन ले लें या एम, आपकी मर्जी जो मर्जी ले लो, मान लिया एम नेचुरल नंबर, एम क्या है? एम बिलोंग्स टू एन। अगर इसको हम थ्री इंटू नेचुरल नंबर के फॉर्म में अगर लिख दिया तो इसका मतलब कि ये जो नंबर है थ्री का मल्टीपल है। ओके, तो three into some natural number लिखनी है इस फॉर्म में लिख, अगर इस फॉर्म में जैसे ही आ गया तो क्या हो जाएगा, इसे बोलें थ्री का मल्टीपल है। जैसे ट्वेंटी वन है, क्या ट्वेंटी वन थ्री का मल्टीपल है? तो देखते हैं क्या हम थ्री ट्वेंटी वन को लिख सकते हैं three into some natural number, तो थ्री इंटू सेवन लिख सकते हैं, हैं सेवन नेचुरल नंबर है। थ्री इंटू किसी नंबर को थ्री इंटू नेचुरल नंबर के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो देन वो क्या है? थ्री का मल्टीपल है। या इंटीजर भी बोल सकते हैं, three into integer, okay, plus minus दोनों हो सकता है। ओके बेटे, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो जो आपका कंसेप्ट है PMI का वो यूज करेंगे। फर्स्ट में क्या करनी है, पहले एन इक्वल टू वन के लिए हम प्रूफ करेंगे ये थ्री का मल्टीपल है। ओके ओके स्टार्ट करते हैं हम लोग।
Question number 19, let कर लो स्टेटमेंट क्या है, एन है, पी एन क्या लेट करेंगे, स्टेटमेंट पी एन है, एन के नेचुरल नंबर आपका एन ए एन क्या है, N, N plus one, N plus five. Okay, अब पहला स्टेटमेंट हम क्या स्टेप है आपका, स्टेप फर्स्ट है, स्टेप फर्स्ट है क्या है, एन इक्वल टू वन ले लेंगे, four N equal to one. अब एन इक्वल टू वन के लिए देखो क्या ये थ्री का मल्टीपल है, जहाँ एन है वहाँ वन पुट कर दो स्टेटमेंट में, one plus one, one plus five. Okay, तो कितना आ गया वन, हम्म, this imply that P one multiply करो one into two into six, तो one into two into six कितना हो गया ट्वेल्व। क्या ट्वेल्व थ्री का मल्टीपल है, क्या ट्वेल्व को लिख सकते हैं three into some natural number लिख सकते हैं बेटे, देखो हम लिख सकते हैं ट्वेल्व को क्या लिख सकते हैं three into four, four natural number है, थ्री इंटू नेचुरल नंबर के फॉर्म में अगर हम एक्सप्रेस कर सकते हैं ट्वेल्व को, तो इसका मतलब ट्वेल्व क्या है, हमने एक्सप्रेस कर दिया three into some natural number, M क्या है, फोर क्या है, नेचुरल नंबर है, तो इसका ट्वेल्व क्या है, ट्वेल्व जो है आपका क्या है, मल्टीपल ऑफ थ्री है, तो इसका मतलब एन इक्वल टू वन के लिए, एन इक्वल टू वन के लिए जो ये जो स्टेटमेंट है क्या है, थ्री का मल्टीपल आ गया, थ्री का मल्टीपल आ गया। ओके ओके, तो क्या आ गया, इसे आप लेफ्ट साइड आप ऐसे कर सकते हैं, इक्वल टू लिख सकते हैं आप। हम्म, ओके, तो कितना लिखेंगे, which is two, which is multiple of क्या लिखेंगे, which is multiple of three, जो थ्री का मल्टीपल है, तो एन इक्वल टू वन के लिए ट्रू हो गया। देयरफॉर लिखेंगे स्टेटमेंट जो है P N is true for N equal to one, N equal to one के लिए ट्रू हो गया। अब आते हैं statement step second, step second क्या है, स्टेप सेकेंड के लिए हम लोग क्या करेंगे, कि लेट कर लेंगे, लेट करेंगे, let statement P n is true for n equal to k, यानी एन इक्वल टू के के लिए ट्रू है। ट्रू मतलब क्या हुआ कि अगर एन की जगह के पुट करेंगे तो जो नंबर बनेगा वो थ्री का मल्टीपल होगा। तो दैट इज, इसका मतलब हो गया दैट इज एन की जब हम के लेंगे, के देंगे तो क्या होगा, ये थ्री का मल्टीपल हो जाएगा। That is P k is a multiple of three, three का मल्टीपल है। देयरफॉर हम इसे लिख सकते हैं एन की जब के लिखो, पी एन है, एन की जब के लिख रहा हूँ मैं, सच दैट एन यानी k, n plus one, k plus one और क्या है लास्ट फैक्टर है एन प्लस फाइव, तो k plus five, okay, is a multiple of three. यानी एन इक्वल टू के के लिए अगर कहते हमने लेट कर लिया ट्रू है, अगर ट्रू है एन इक्वल टू के के लिए तो इसका मतलब एन की जब हम के लिखेंगे तो ये क्या होगा, थ्री का मल्टीपल होगा, तो थ्री का मल्टीपल है। अगर थ्री का मल्टीपल है तो हम इसे देयरफॉर क्या होगा, हम लेट कर सकते हैं, क्या लेट कर सकते हैं, दिस इम्प्लाई दैट लिख सकते हैं, इसे three into some natural number लिख सकते हैं। दिस इम्प्लाई दैट क्या लिख सकते हैं, k, k plus one, k plus five equal to three into m लिख सकते हैं। क्योंकि ये जो नंबर है थ्री का मल्टीपल है, थ्री का ये मल्टीपल है, अगर थ्री का मल्टीपल है तो हम इसे लिख सकते हैं three into some natural number. M क्या है आपको नेचुरल नंबर है, m belongs to N, okay. अब इसे इक्वेशन फर्स्ट मान लो, क्वेश्चन इसे इक्वेशन फर्स्ट मान लो। अब आते हैं स्टेप थर्ड। स्टेप थर्ड क्या है, इसे अब वी सेल प्रूव दैट, हम प्रूव करेंगे कि अगर एन इक्वल टू के के लिए ट्रू है तो n equal to k plus one के लिए भी ट्रू होगा, इसे प्रूव करनी होगी। तो क्या करेंगे, वी सेल प्रूव दैट, हम लोग प्रूव करेंगे कि statement P n is true for n equal to k plus one. अब नाउ P K plus one, N की जगह के प्लस वन लिख दिया। अब जहाँ जहाँ एन वहाँ के प्लस वन लिख दो, ठीक है। स्टेटमेंट क्या था देखो, स्टेटमेंट यही था ना, N, N plus one, N plus five. तो हम एन की जगह पर क्या लिखेंगे, के प्लस वन, क्या लिखेंगे, के प्लस वन, ओके, इंटू, फिर यहाँ भी लिखेंगे के plus one, के प्लस वन प्लस वन, फिर यहाँ भी एन की जगह क्या लिखेंगे, के प्लस वन, के प्लस वन प्लस फाइव, ओके ओके बेटा। अब हम इसे प्रूफ करेंगे कि ये क्या है, ये जो है आपको क्या है, थ्री का मल्टीपल है, ओके। तो अब आते हैं प्रूफ करते हैं। अब इसके हेल्प से जो फर्स्ट इक्वेशन है इसके हेल्प से हम लोग प्रूफ करेंगे। जो फर्स्ट इक्वेशन आपका है ना, फर्स्ट इक्वेशन है, इसके हेल्प से प्रूफ करेंगे, ओके। इक्वल टू लिखो क्या है, के प्लस वन के प्लस टू। अब देखो बच्चे, मुझे एक्चुअल में इस फॉर्म में लाना है, देखो बच्चे ये जो है ना इसी फॉर्म में लाना है। इस फॉर्म में जैसे कन्वर्ट करेंगे तो इसके जब थ्री एम लिख देंगे, है ना, थ्री का मल्टीपल हो जाएगा। तो इस फॉर्म में लाने के लिए पहले हमको के चाहिए, के प्लस वन चाहिए और के प्लस फाइव चाहिए, ओके। अब यहाँ देखो तो मुझे के प्लस फाइव चाहिए, तो ऐसा करते हैं के और फाइव को एक जगह कर दो, के प्लस फाइव चाहिए मुझे, ओके। अब प्लस वन है तो प्लस वन को अलग कर दो, कर दिया, हम्म, ओके। अब हम लोग क्या करेंगे बच्चे, अब ये जो है ये के प्लस वन इंटू के प्लस टू, ये पूरे पूरे मल्टीप्लाई है। तब हम लोग क्या करेंगे, बारी बारी से पहले के इस इसको प्रूफ मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, के प्लस फाइव के साथ, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, वन के साथ, ओके। तो अलग अलग करो, थोड़ा मैनिपुलेशन करना होगा। क्या करेंगे, के प्लस वन इंटू के प्लस टू इंटू के प्लस फाइव, वन से मल्टीप्लाई करो, इसी को वन से मल्टीप्लाई करो, कितना आएगा, के प्लस वन इंटू के प्लस टू, आ गया, ओके। अब नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, अब देखो हमने इसे मल्टीप्लाई कर दिया, मुझे देखो क्या क्या आ गया यहाँ, देखो के के चाहिए, देखो बच्चे मुझे क्या चाहिए, के चाहिए, के प्लस वन और के प्लस फाइव। अब ये देखो के प्लस वन तो आ गया, के प्लस फाइव भी आ गया, देखो यहाँ पे के प्लस वन आ चुका है, देखो के प्लस वन है और के प्लस फाइव भी है। मुझे के चाहिए, के प्लस टू नहीं चाहिए, ओके। तो आइए देखो के प्लस टू को अलग कर देता हूँ, तो मैं चाहता हूँ के प्लस वन के प्लस फाइव की एक जगह लिख दो और के प्लस टू को अलग कर दो, के प्लस टू लिख दो, लिख दिया। अब इंटू क्या करेंगे, के प्लस वन और के प्लस फाइव को लिख दो एक जगह, लिख दिया, plus K plus one into K plus two, okay. इसको तो ऐसे रहने दो, इससे कोई अंतर नहीं, के प्लस टू। अब देखो बच्चे, मुझे के चाहिए, के प्लस टू नहीं चाहिए, मुझे ए नहीं चाहिए, ए नहीं चाहिए। ऐसा करते हैं हम लोग, के चाहिए तो के को अलग कर देते हैं। देखो क्या करेंगे, यहाँ पे इस के को क्या करो, इस के को मल्टीप्लाई करो इस पूरे में, यानी ये पूरे पूरे मल्टीप्लाई इसमें, तो के को अलग कर रहा हूँ, क्या करेंगे, इस के को अलग कर दो और टू को अलग कर दो। कैसे करेंगे, इस के को मल्टीप्लाई करो इस पूरे में, फिर टू को भी मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरे में, तो अलग अलग कर सेपरेट हो जाएगा। तो इक्वल टू क्या हो जाएगा, के से कर रहा हूँ अभी इस के से, तो के इंटू इस पूरे मल्टीप्लाई करो, क्या आएगा, के प्लस वन के प्लस फाइव, फिर प्लस, अब हम किससे करेंगे मल्टीप्लाई, अब किससे करेंगे, अब हम टू से करेंगे। अब इस टू से मल्टीप्लाई करो इस पूरे में, तो क्या करेंगे, टू के प्लस वन के प्लस फाइव, अब प्लस कितना है, के प्लस वन इंटू के प्लस टू, ओके, के प्लस टू। अब देखो बच्चे, अब देखो जो लाना था अब ला लिया, हो गया, ओके। अब देखो क्या गया, अब हमने क्या किया, इस फॉर्म में ले आया। देखो बच्चे ले आया इस फॉर्म में, के इंटू के प्लस वन इंटू के प्लस फाइव। देखो यहाँ इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन फर्स्ट में देखो क्या है, इक्वेशन फर्स्ट में के इंटू के प्लस वन इंटू के प्लस फाइव किसके इक्वल है, थ्री एम के इक्वल है। From equation first, equation first लिखेंगे कि इसके जगह, जगह पे हम क्या लिखेंगे बेटे, थ्री एम, तो लिख दो। हम इसकी जगह पर क्या लिख देंगे, अब थ्री एम लिखेंगे, ओके। इसकी जगह पर लिख दो इक्वल टू, यहाँ इसकी जगह पर लिख रहा हूँ तो ये थ्री एम के इक्वल है from equation first, three M plus, अब देखो यहाँ क्या कॉमन आएगा, यहाँ देखो बच्चे, यहाँ के प्लस वन यहाँ भी है, के प्लस वन यहाँ भी कॉमन आ जाएगा, कॉमन ले लो, के प्लस वन कॉमन ले लिया, तो अंदर बचा कितना, टू बचा और के प्लस फाइव, टू के प्लस फाइव, और यहाँ क्या बचा, के प्लस टू, के प्लस टू ये बचा। अब इसमें से कोई एक साथ कर दो, ऐड करो, ये दोनों को ऐड करो, लिख देंगे फ्रॉम फर्स्ट, ये जो वैल्यू आया किससे, फ्रॉम फर्स्ट, लिख देंगे from equation first, okay, equal to आ गया three m plus k plus one into two से मल्टीप्लाई करो बेटे, यहाँ टू के प्लस टेन, ये ना गया टू इंटू फाइव टेन, ये होगा के प्लस टू, ओके। अब यहाँ पे देखो टू के और प्लस के थ्री के आएगा, और टेन प्लस टू कितना आएगा ट्वेल्व, तो कितना आ गया देखो, तो equal to three m plus k plus one into कितना टू के प्लस के थ्री के और plus ten plus two twelve आ गया, ओके। अब देखो इस जो लास्ट फैक्टर है उसमें क्या थ्री कॉमन है, थ्री कॉमन फैक्टर है। देखो बच्चे थ्री क्या है कॉमन फैक्टर है, ले लो कॉमन लो, यहाँ भी थ्री है, देखो यहाँ लिखिए ट्वेल्व, ट्वेल्व को लिख सकते हैं थ्री इंटू फोर, तो थ्री कॉमन आ जाएगा, तो कॉमन ले लो, three m plus k plus one into three k plus four, okay. तो अब क्या हो जाएगा, थ्री और थ्री कॉमन आ जाएगा, कितना आ गया, कितना बच गया यहाँ पे एम प्लस ये के प्लस वन इंटू यहाँ क्या बचा k plus four, k plus four, okay, this imply that, okay. अब देखो बच्चे, अब थ्री पूरे मल्टीप्लाई, थ्री क्या है पूरे में मल्टीप्लाई, देखो यहाँ पे एक मिनट, थ्री क्या है पूरे मल्टीप्लाई, इस पूरे में बेटे, इस पूरे में थ्री मल्टीप्लाई है, ये थ्री क्या है, ये थ्री जो है पूरे मल्टीप्लाई है, यानी three into some natural number है, सम नेचुरल नंबर है, तो three into some natural number क्या होता है, क्या होता है वो जो नंबर बनेगा वो क्या होगा, थ्री का मल्टीपल होगा, ये ना होता थ्री इंटू समथिंग, समथिंग मतलब कोई नेचुरल नंबर। तो एम क्या है नेचुरल नंबर है, के भी क्या आपका नेचुरल नंबर है, तो दो नेचुरल नंबर को ऐड करोगे तो क्या नेचुरल नंबर ही तो आएगा, तो क्या होगा थ्री इंटू नेचुरल नंबर आ गया, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये जो नंबर है अब ये कि, ये किसके इक्वल में, ये एक्चुअल में ये जो नंबर किसके इक्वल है, देखो इक्वल टू हमने देते आया हूँ, ये इक्वल टू हमने देते, हमने दिया है, देखो इक्वल टू किसके इक्वल टू है, इसी के इक्वल टू है, इसी के इक्वल टू है, इसी का है ना। तो इसी को तो प्रूफ करना था मुझे, क्या ये थ्री का मल्टीपल है, प्रूफ हो गया कि ये क्या है, थ्री का मल्टीपल है। चूँकि हमने इसे जब एक्सप्रेस किया तो थ्री इंटू समथिंग आ गया, three into some natural number आ गया, आ गया ना यहाँ पे थ्री इंटू क्या आ गया, नेचुरल नंबर। तो देयरफॉर क्या हो गया, लिख देंगे therefore which is multiple of three. ये क्या है लिखेंगे, which is multiple of three, यानी ये थ्री का मल्टीपल है। यानी इसका मतलब क्या हो गया, दिस इम्प्लाई दैट, यानी स्टेटमेंट जो पी एन है is true for n equal to k plus one, k plus one के लिए ट्रू हो गया, यानी के प्लस वन जब एन की जगह पुट किया तो थ्री का मल्टीपल आ गया, क्या आ गया देखो थ्री का मल्टीपल आ गया। तो देयरफॉर कंक्लूजन दे दो, हेंस स्टेटमेंट जो दिया हुआ P N, hence P N, hence P N is true for all, all natural number, all natural number n, proved हो गया, हो गया, हो गया। यानी इसका मतलब जो जो गिवन एक्सप्रेशन दिया हुआ n into n plus one into n plus five, वो क्या है, थ्री का मल्टीपल है। हो गया बेटे।